बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने एक लेक्चर में एक्सचेंज रेट टारगेटिंग की पॉलिसी को डिस्कस किया, फिर एक सेशन में हमने उसके एडवांटेजेस पढ़े, फिर एक सेशन में हमने उसके डिसएडवांटेजेस को डिस्कस किया। अब इशू ये है कि जब हमें एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस पता चल गए तो अब चूंकि कंट्रीज़ की क्लासिफिकेशन दो तरह की है, एक डेवलप्ड कंट्रीज़ या जिन्हें इंडस्ट्रियलाइज्ड कंट्रीज़ भी कहते हैं और दूसरी तरफ डेवलपिंग या पुअर कंट्रीज़ हैं। अब सवाल ये है कि जो डिसएडवांटेजेस या एडवांटेजेस हमने डिस्कस कर लिए उनकी रोशनी में हम ये देखते हैं कि इन दो तरह के जो कंट्रीज़ हैं उनमें से किसके लिए एक्सचेंज रेट टारगेटिंग की पॉलिसी फीजिबल है या डिज़ायरेबल है और किसके लिए नहीं है। तो इस सेशन में या इस लेक्चर में हम फोकस करेंगे इंडस्ट्रियलाइज्ड कंट्रीज़ के ऊपर और नेक्स्ट में हम करेंगे डेवलपिंग कंट्रीज़ के ऊपर। देखें, जो इंडस्ट्रियलाइज्ड कंट्रीज़ हैं उनमें बेसिकली करेंसी की वीकनेस का या कैपिटल फ्लाइट का ये ऐसा इतने बड़े प्रॉब्लम्स नहीं होते। जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम इंडस्ट्रियलाइज्ड कंट्रीज के लिए हो सकता है कि अगर वो exchange rate targeting policy adopt करते हैं तो सबसे बड़ा कॉस्ट जो उन्हें बेयर करना पड़ेगा वो हो सकता है जो हमने पढ़ा था कि इंडिपेंडेंस नहीं रहती मॉनेटरी पॉलिसी, यानी कि अगर सेंट्रल बैंक कोई अपनी इकानमी के डोमेस्टिक ऑब्जेक्टिव्स अचीव करना चाहे तो वो एक्सटर्नल अकाउंट पे करेंसी की वैल्यू को मेंटेन करने के लिए डोमेस्टिक ऑब्जेक्टिव्स की कुर्बानी देनी पड़ जा पड़ी पड़ सकती है। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने आपको एग्जांपल दी थी पिछले लेक्चर में कि एक्सचेंज रेट को स्टेबल करने के लिए आपको अनएम्प्लॉयमेंट का ख़त्म करने की जो पॉलिसी है वो आप अडॉप्ट नहीं कर सकते अगर आपने एक्सचेंज रेट को फिक्स करना, तो सबसे बड़ा कॉस्ट जो है वो ये हो सकता है। अब इसका मतलब ये है कि अगर इंडिपेंडेंटली चूंकि मॉनेटरी पॉलिसी नहीं बना सकते कंट्रीज, तो इसका मतलब है ये उनके लिए एक बहुत बड़ा कॉस्ट हो सकता है और ये उनका के लिए एक बहुत बड़ा लॉस हो सकता है, स्पेशली अगर वो इंडिपेंडेंटली अपनी मॉनेटरी पॉलिसी को यूज करते हुए ऐसे ऑब्जेक्टिव्स अचीव करना चाहें। इसकी एग्जाम्पल, अब इंडस्ट्रियलाइज्ड कंट्रीज की ऐसी क्या एग्जाम्पल है कि जहां पे मॉनेटरी इंडिपेंडेंस नहीं रहती? मैं आपको एग्जाम्पल देता जाऊं, जैसे यूरोपियन यूनियन है। अब यूरोपियन यूनियन के अंदर जो कंट्रीज जिनकी करेंसी यूरो है, अब उनकी चूंकि करेंसी कॉमन है तो इसका मतलब यह है कि हर कंट्री के सेंट्रल बैंक के पास ये इख्तियार नहीं है कि वो जितने मर्जी यूरो प्रिंट कर सके।
जब उसके पास इख्तियार ही नहीं है तो इसका मतलब है वो अपनी पॉलिसी को इंडिपेंडेंटली ना एक्सपेंशनरी बना सकता है ना कॉन्ट्रैक्शनरी बना सकता है। तो इसका मतलब है यूरो करेंसी के अंदर, यानी कि जो जिन कंट्रीज की करेंसी यूरो है, जो मॉनेटरी यूनियन है, उसके अंदर अगर फॉर एग्जांपल किसी कंट्री के अंदर अनएम्प्लॉयमेंट हो जाती है और उसके लिए उसे अपनी मॉनेटरी पॉलिसी एक्सपेंशनरी बनानी हो तो वो एक्सपेंशनरी एज सच नहीं बना सकता। अब ये जो इंडिपेंडेंस है मॉनेटरी पॉलिसी की, इसका लॉस हो जाता है अगर एक्सचेंज रेट टारगेटिंग बनानी। और याद रखें ये जो कॉमन करेंसी है ये भी एक्सचेंज रेट टारगेटिंग की एक फॉर्म है। आगे चल के हम कुछ सेशंस इसके ऊपर भी लगाएंगे ये डिस्कस करने में कि एक्सचेंज रेट टारगेटिंग की फॉर्म्स क्या हो सकती हैं। उनमें से एक फॉर्म ये होती है कि कॉमन करेंसी हो। लेकिन एक सवाल है कि अगर हम ये कह रहे हैं कि इंडिपेंडेंट मॉनेटरी पॉलिसी नहीं हो सकती और ये एक बहुत बड़ा कॉस्ट है, तो इसके पीछे हम एक अजम्पशन ले रहे हैं। अजम्पशन ये ले रहे हैं कि जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं, जो इंडस्ट्रियलाइज्ड कंट्रीज हैं, they can make responsible monetary policy, यानी कि वो शॉर्ट टर्म ऑब्जेक्टिव्स अचीव करने के लिए लॉन्ग टर्म गोल्स की कुर्बानी नहीं देंगे। हम ये अजम्पशन ले रहे हैं, ठीक है। इसलिए हम कह रहे हैं कि उनकी मॉनेटरी इंडिपेंडेंस या मॉनेटरी पॉलिसी की इंडिपेंडेंस बरकरार रहनी चाहिए, एक्सचेंज रेट टारगेटिंग से वो नहीं रहेगी। लेकिन सवाल यह है कि क्या हर डेवलप्ड या इंडस्ट्रियलाइज्ड कंट्री जो है उसके अंदर बाकी रिस्पॉन्सिबली वो मॉनेटरी पॉलिसी बना सकता है? ये ज़रूरी नहीं है। स्पेशली उन कंट्रीज के अंदर जहां पॉलिटिकल प्रेशर ज़्यादा होता है सेंट्रल बैंक्स के ऊपर कि वो अनएम्प्लॉयमेंट ख़त्म करने के लिए, आउटपुट बढ़ाने के लिए, इनइक्वालिटी ख़त्म करने के लिए मॉनेटरी पॉलिसी के ऊपर प्रेशर होता है कि वो उसके अकॉर्डिंगली इन ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने के लिए अपनी पॉलिसी डिज़ाइन करे। अगर जो है पॉलिटिकल प्रेशर जिन कंट्रीज के अंदर सेंट्रल बैंक्स के ऊपर ज़्यादा होते हैं तो वो central banks responsibly time inconsistency का प्रॉब्लम सॉल्व नहीं कर पाते, तो उन कंट्रीज के अंदर फिर एक्सचेंज रेट टारगेटिंग की पॉलिसी ही सूटेबल पॉलिसी है। इसका मतलब है इंडिपेंडेंस का गिव अप करना जो है दैट इज बेनिफिशियल. तो याद रखें इंडस्ट्रियलाइज्ड कंट्रीज की पहली बात हमने ये कही कि उनका सबसे बड़ा लॉस ये होता है कि पॉलिसी इंडिपेंडेंट नहीं रहती, लेकिन उसके लिए ज़रूरी है कि वो रिस्पॉन्सिबली पॉलिसी बना सकें। लेकिन कुछ ऐसे इंडस्ट्रियलाइज्ड कंट्रीज हो सकते हैं जहां पॉलिटिकल प्रेशर ज़्यादा हो, तो उन कंट्रीज के लिए exchange rate policy even benefit, exchange rate targeting की पॉलिसी इवन उन इंडस्ट्रियलाइज्ड कंट्रीज के लिए बेनिफिशियल हो। एक और चीज़ कि जो इंडस्ट्रियलाइज्ड कंट्रीज हैं वो जब एक्सचेंज रेट टारगेटिंग की पॉलिसी अडॉप्ट करते हैं तो जिस कंट्री के साथ वो अपनी करेंसी को टैग करते हैं, पेग करते हैं, कनेक्ट करते हैं, तो इसका मतलब ये है कि उसके साथ उस कंट्री की इंटीग्रेशन हो जाती है।
इंटीग्रेशन हो जाती है तो इसका मतलब है उन कंट्रीज के अंदर ट्रेड बढ़ जाती है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट बढ़ जाती है, क्योंकि वो आसान हो जाती है उनकी, या तो कॉमन करेंसी है या एक्सचेंज रेट स्टेबल है, तो इसका मतलब है अनसर्टेनिटी खत्म हो जाती है, तो इंटरनेशनल ट्रेड या बायलैटरल ट्रेड उन दो कंट्रीज के अंदर बढ़ जाती है। तो इसका मतलब है इंडस्ट्रियलाइज्ड कंट्रीज अगर आपस में ट्रेड को फैसिलिटेट करना चाहें तो उसका एक तरीका यह हो सकता है कि वो एक्सचेंज रेट टारगेटिंग की पॉलिसी अडॉप्ट करें, और यूरो करेंसी के पीछे भी यही एक ऑब्जेक्टिव है। अब हम ये देखते हैं कि अगर इंडस्ट्रियलाइज्ड कंट्रीज के अंदर एक्सचेंज रेट टारगेटिंग की पॉलिसी सक्सेसफुल हो सकती है तो उसके पीछे कंडीशंस क्या हैं। दो कंडीशंस हैं। एक कंडीशन ये है कि अगर किसी इंडस्ट्रियलाइज्ड कंट्री के अंदर पॉलिटिकल और मॉनेटरी पॉलिसी के इंस्टीट्यूशंस वीक हों और पॉलिटिकल प्रेशर हो सेंट्रल बैंक्स के ऊपर और central bank responsibly monetary policy न बना सकता हो, यानी कि टाइम इनकंसिस्टेंसी का प्रॉब्लम उस मुल्क में मौजूद हो, तो फिर एक्सचेंज रेट टारगेटिंग की पॉलिसी इवन इंडस्ट्रियलाइज्ड कंट्री के लिए बेनिफिशियल होगी। और दूसरी बात यह है कि इंडस्ट्रियलाइज्ड कंट्री अगर मॉनेटरी पॉलिसी के अलावा कुछ और ऑब्जेक्टिव अचीव करना चाहता है, जैसे ट्रेड को फैसिलिटेट करना, जैसे यूरोपियन यूनियन ने किया, तो फिर उसके लिए भी एक्सचेंज रेट टारगेटिंग की पॉलिसी बेनिफिशियल हो सकती है। Thank you.